Hello students, चलिए स्टार्ट करते हैं बेटा। exercise thirteen point four का क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं क्या है। स्टेटमेंट रीड करेंगे एक बार। A fez the cap used by the Turks is shaped like the frustum of a cone. उसने क्या कहा है, एक फेज के अंदर जो है एक टर्क्स के ऊपर क्या है कैप यूज की गई है जो कि फर्स्टम की टाइप की है अपनी। If its radius on the open side is ten centimetre and radius of the upper base is four centimetre. जो वो कैप यूज की गई है उसकी ओपन साइड से रेडियस है टेन सेंटीमीटर और जो अपर बेस है वो क्या है फोर सेंटीमीटर रेडियस का है। तो यहाँ पे ओपन साइड है तो ओपन साइड की जो रेडियस है ये कितनी गिवन है हमें, टेन सेंटीमीटर गिवन है। और जो अपर बेस है इसका अपर टाइप है जो, वहाँ पे इसकी रेडियस जो गिवन है वो कितनी गिवन है बेटा, फोर सेंटीमीटर गिवन है। नेक्स्ट क्या चीज़ गिवन है हमें, and its slant height is fifteen centimetre. Means ये जो हमारी स्लांट हाइट है एल, टेढ़ी हाइट जो होती है एल is equal to कितनी गिवन है हमें, फिफ्टीन सेंटीमीटर गिवन है। Find the area of material used for making it. इसको बनाने में जितना भी एरिया रिक्वायर्ड हुआ है वो हमने क्या करना है, फाइंड आउट करना है। तो चलिए इस क्वेश्चन के अंदर जो चीज़ गिवन है बेटा सबसे पहले वही राइट डाउन करते हैं। सबसे पहले अपर एंड लिखेंगे फिर लोअर एंड। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, radius of upper end, radius of upper end इसको मान लेते हैं बेटा आर वन, वो कितना है four centimetre. Radius of lower end इसको मान लेते हैं हम are to, वो कितना गिवन है बेटा टेन सेंटीमीटर गिवन है। नेक्स्ट बात करते हैं हम स्लांट हाइट की। स्लांट हाइट जो है L is equal to कितनी गिवन है फिफ्टीन सेंटीमीटर। कोई भी क्वेश्चन हो इसी टाइप से करना है, जो चीज़ गिवन हो बेटा सबसे पहले वो राइट डाउन करेंगे, फिर उसके बाद अपने क्वेश्चन को कैरी ऑन करेंगे। ठीक है, अब हमें चाहिए क्या है, एरिया ऑफ मटेरियल यूज्ड। क्या चाहिए हमें, area of material used, area of material used वो किसके इक्वल होगा। सबसे पहले तो curved surface area of frustum, ठीक है, प्लस में क्या हो जाएगा बेटा, वो अपर जो पार्ट है ये कैसा है, सर्कुलर शेप का है, इसका एरिया। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, area of upper circular end, area of upper circular end. अब आप सोच रहे होगे कि लोअर क्यों नहीं लिया, क्योंकि लोअर तो उसने ऑलरेडी बोला हुआ है ओपन है, तो यहाँ पे हमें तो कोई भी मेटल या कोई भी जिस चीज़ से हम इसको बना रहे हैं तो इसकी तो रिक्वायरमेंट नहीं होगी। तो यहाँ से ओपन रखना है तो हमें बस अपर अपर पार्ट को क्या करना है, कर्व्ड सरफेस एरिया के अंदर ऐड कर देना है। I hope ये चीज़ आपको क्लियर होगी। अब इसके अंदर क्या लिखने हैं, बस फॉर्मूले लिखने हैं। Curved surface area of frustum का फॉर्मूला क्या होता है बेटा, पाई। वैसे जो फॉर्मूला होता है हमारा कोन का क्या होता है, पाई आर एल। अब इसके अंदर रेडियस कितने हैं, आर वन और are to, तो क्या होगा pi into R one plus R two into L plus upper part pi R one का स्क्वायर, क्योंकि सर्कल के एरिया का फॉर्मूला क्या होता है बेटा, पाई आर स्क्वायर। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, पाई आर वन स्क्वायर। अब वैल्यू पुट कर लेते हैं यहाँ पे, दोनों में क्या है, पाई वैल्यू है, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे पाई एज it is रख लेते हैं। आर वन कितना है हमारा फोर प्लस are to कितना है टेन, इंटू में स्लांट हाइट है बेटा fifteen plus pi as it is, R one कितना है फोर, फोर का स्क्वायर, ठीक है। इसको सिंप्लीफाई करते हैं, पाई इंटू टेन और फोर फोर्टीन मल्टीप्लाई फिफ्टीन plus में फोर का स्क्वायर सिक्सटीन पाई, ठीक है। इसको सिंप्लीफाई किया, फोर्टीन की और फिफ्टीन की मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास वैल्यू आ जाएगी two one zero, two ten pi plus sixteen pi. इसको ऐड किया तो कितना आ गया बेटा टू ट्वेंटी सिक्स पाई। अब यहाँ पे क्या करेंगे हम, पाई की वैल्यू पुट कर लेते हैं अपनी, तो पाई की वैल्यू क्या होगी हमारी ट्वेंटी टू बाई सेवन, तो two twenty six multiply twenty two by seven. अब टू ट्वेंटी सिक्स की और ट्वेंटी टू की मल्टीप्लाई करते हैं तो वैल्यू आ जाएगी four nine seven two by seven. या तो यहाँ पे इसको छोड़ दो सेंटीमीटर स्क्वायर, या फिर इसको डिवाइड कर दो, सिंप्लीफाई करेंगे तो वैल्यू क्या आ जाएगी seven one zero point two eight centimetre square. This is the total area required to make this frustum. I hope ये क्वेश्चन आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। कहीं पे कोई डाउट आए तो मुझे कमेंट करें, अदरवाइज इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बेटा, क्वेश्चन नंबर फोर अपना। क्वेश्चन नंबर फोर की स्टेटमेंट रीड करते हैं बेटा, क्या है, ध्यान से रीड करना, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। A container open from the top and made up of a metal sheet. एक कंटेनर है हमारा जो ऊपर से टॉप से क्या है ओपनड है और एक मेटल सीट से बना हुआ है। Is in the form of a frustum of a cone of height sixteen centimetre, जो कि एक फ्रस्टम की शेप का है और जिसकी हाइट जो है कितनी है बेटा सिक्सटीन सेंटीमीटर है। With radii of its lower and upper end is eight centimetre and twenty centimetre. Upper end पे जो उसकी रेडियाई है ट्वेंटी सेंटीमीटर है एंड लोअर एंड पे जो रेडियाई है वो कितनी है एट सेंटीमीटर है। तो यहाँ पे बेटा मैंने क्या कर लिया, एक फ्रस्टम ड्रॉ कर लिया। इसकी हाइट जो गिवन है हमें वो कितनी गिवन है सिक्सटीन सेंटीमीटर। राइट डाउन कर ली यहाँ पे इस तरीके से अपने फिगर के साथ। कोई भी क्वेश्चन आप अगर, अगर करते हैं और एग्जाम्स के अंदर तो आपको अच्छे से डायग्राम बनाना है बेटा। डायग्राम से आपका क्या होता है, कंसेप्ट बिल्कुल क्लियर होता चलता है, कहीं पे भी कोई डाउट आने का मतलब कहीं पे भी कोई मिस्टेक नहीं हो पाती है, ठीक है। तो इसके अंदर क्या गिवन है हमें, लोअर और अपर रेडियाई गिवन है। लोअर रेडियस जो है वो कितना है एट सेंटीमीटर, तो यहाँ पे क्या लिख देंगे, ये है हमारे पास एट सेंटीमीटर और अपर जो रेडियस जो है वो कितना है बेटा हमारे पास ट्वेंटी सेंटीमीटर। अब उससे आगे क्वेश्चन देखते हैं हम क्या कहता है हमारा।
Find the cost of the milk which can completely fill the container. हमने क्या निकालनी है, कॉस्ट ऑफ the milk निकालनी है कि जो कि क्या कर सके, कंटेनर को फुल कर सके। At the rate of rupee twenty per litre, जिसका जो मिल्क का कॉस्ट है वो क्या है, बीस रुपये पर लीटर है। तो यहाँ पे हमें अच्छे से पता लग रहा है कि हमें क्या करना है, इसका वॉल्यूम निकालना है और जो भी वॉल्यूम निकलेगा उसको ट्वेंटी से मल्टीप्लाई कर देना है, तो total cost of the milk आ जाएगी कि जिससे ये कंटेनर हमारा फिल हो सके। नेक्स्ट देखते हैं क्या करना है। Also find the cost of metal sheet use to make the container if it cost rupee eight per hundred centimetre square. हमें क्या निकालना है, इस कंटेनर को बनाने के लिए जो मेटल सीट लगी है उसकी कॉस्ट फाइंड आउट करनी है। अगर हंड्रेड सेंटीमीटर स्क्वायर की कॉस्ट क्या हो, आठ रुपये हो, तो हमें टोटल कॉस्ट फाइंड आउट करनी है कि इस कंटेनर को बनाने में कितनी कॉस्ट लगेगी। तो चलिए बेटा इस क्वेश्चन को करते हैं। सबसे पहले देखते हैं हमें जो जो चीज़ गिवन है उसको क्या कर लेते हैं, हम राइट डाउन कर लेते हैं। Radius of upper end given है, लोअर एंड गिवन है, हाइट गिवन है। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, रेडियस ऑफ अपर एंड, इसको क्या मानते हैं बेटा हम, R one is equal to कितना होगा, ट्वेंटी सेंटीमीटर। अब लोअर एंड की बात करते हैं, radius of lower end R two equal to eight centimetre. Next है हमारी हाइट, हाइट ऑफ फ्रस्टम, इसको है मानते हैं हम एच is equal to कितनी है, सिक्सटीन सेंटीमीटर। अब बेटा फ्रस्टम के अंदर हमें क्या चाहिए, वॉल्यूम निकालना है और हमें बाद में एरिया निकालना है, तो हमें स्लांट हाइट की रिक्वायरमेंट होगी, ये वाली स्लांट हाइट एल की रिक्वायरमेंट होगी। तो स्लांट हाइट कैसे निकलेगी हमारी, स्लांट हाइट का फॉर्मूला क्या होता है, slant height L is equal to किसके हो जाएगा बेटा, under root R one minus R two का स्क्वायर प्लस हाइट का स्क्वायर। जो पीछे हम कोन की स्लांट हाइट निकालते थे क्या होता था, L is equal to under root R square plus H square. अब यहाँ पे टू रेडियाई है तो R one minus R two का स्क्वायर प्लस में एच का स्क्वायर। तो यहाँ पे एल की वैल्यू देख लेते हैं क्या आएगी, under root R one minus R two twenty minus eight इसका स्क्वायर प्लस हाइट कितनी है सिक्सटीन का स्क्वायर। इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं, under root twenty minus eight कितना हो गया ट्वेल्व, ट्वेल्व का स्क्वायर क्या हो गया बेटा one forty four plus sixteen का स्क्वायर हो गया टू फिफ्टी सिक्स। और इनको सिंप्लीफाई करते हैं तो ये आ जाएगा हमारे पास अंडर रूट फोर हंड्रेड, और फोर हंड्रेड का रूट कितना होता है ट्वेंटी सेंटीमीटर। तो एल की वैल्यू भी आ गई हमारे पास, कितनी आ गई बेटा, एल is equal to आ गया ट्वेंटी सेंटीमीटर। I hope ये चीज़ क्लियर है आपको यहाँ पे। अब बात करते हैं बेटा अपनी कैपेसिटी ऑफ the container की, कि कितना उसके अंदर मिल्क आ सकता है। ठीक है, सबसे पहले निकालेंगे capacity of container. Capacity of कंटेनर, और इसको क्या कह सकते हैं हम, volume. Volume of container find out करेंगे। अब कंटेनर की शेप कैसी है, फ्रस्टम है, तो फ्रस्टम का वॉल्यूम कैसे निकलेगा बेटा, one by three pi r square h होता है वैसे कोन का। अब फ्रस्टम के अंदर क्या हो जाएगा, one by three pi h as it is, अंदर क्या आ जाएगा बेटा, r one square plus r two square plus r one r two. इसी एक्सरसाइज की जो फर्स्ट वीडियो है ना, वहाँ पे मैंने इन फॉर्मूलेज को बताया हुआ है, एक बार अच्छे से वो देख लीजिए, आपको अच्छे से क्लियर हो जाएंगे। यहाँ पे क्या करना है, अब सिंपली वैल्यू पुट करनी है, तो जो वॉल्यूम होगा हमारा वो किसके इक्वल होगा, one by three into pi की वैल्यू क्या है three point one four into में हाइट जो है वो क्या है सिक्सटीन इंटू are one कितना है ट्वेंटी, तो ट्वेंटी का स्क्वेयर प्लस are to कितना है एट का स्क्वेयर प्लस में r one r two means eight into twenty, twenty into eight लिख लो या एट इंटू ट्वेंटी। इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं बेटा, क्या आ जाएगा one by three multiply three point one four multiply sixteen into twenty का स्क्वायर क्या हो जाएगा हमारा फोर हंड्रेड प्लस एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर प्लस में ट्वेंटी एट जा क्या होगा हमारा वन सिक्सटी। इसको सिंप्लीफाई किया तो क्या आ गया one by three multiply three point one four multiply sixteen multiply four hundred और वन सिक्सटी और सिक्सटी फोर को ऐड करेंगे तो क्या आ जाएगा हमारे पास सिक्स ट्वेंटी फोर। अब सिक्स ट्वेंटी फोर क्या है, डिविजिबल बाय थ्री है, सिक्स और टू एट और four twelve, twelve divisible by three होता है तो ये भी थ्री से डिविजिबल होगा। थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स और यहाँ पे क्या वैल्यू आ जाएगी हमारे पास जीरो और एट, टू जीरो एट। इनको सिंप्लीफाई करते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं तो वैल्यू क्या आ जाएगी बेटा ten four four nine point nine two centimetre cube, ये वैल्यू आ जाएगी हमारे पास। अब ये किस में आ गया, सेंटीमीटर क्यूब में। अब हमें चाहिए क्या है, कॉस्ट जो गिवन है बेटा twenty rupees per litre given है, तो इसको क्या करेंगे हम लीटर में चेंज कर लेंगे। लीटर में किस तरीके से चेंज करेंगे, इसको क्या करेंगे, सेंटीमीटर क्यूब है तो डिवाइड बाय थाउजेंड कर देंगे। किससे डिवाइड करेंगे, थाउजेंड से डिवाइड करेंगे। तो अब क्या आ जाएगा हमारे पास, जो पॉइंट आएगा वो कहाँ पे आ जाएगा, टेन पॉइंट, मतलब थ्री डिजिट्स के बाद एक दो तीन, ये पॉइंट जो है थ्री डिजिट से आगे आ जाएगा। तो वैल्यू जो हो जाएगी ten point four four nine, इसको राउंड ऑफ करेंगे तो क्या आ जाएगा टेन पॉइंट फोर फाइव, कितना आ जाएगा टेन पॉइंट फोर फाइव। ये आ गया हमारे पास लीटर। इतना दूध आ सकता है हमारे कंटेनर के अंदर। I hope ये चीज़ क्लियर है। एक बार मैं थोड़ा सा यहाँ पे दोबारा बता देता हूँ। हमारे पास जो वॉल्यूम आया है वो सेंटीमीटर क्यूब में आया है, बट बेटा हमें जो कॉस्ट गिवन है twenty rupees per litre given है, तो हमें इसको लीटर में चेंज करना पड़ेगा, तो थाउजेंड से डिवाइड कर लेंगे। थाउजेंड्स मीन्स थ्री जीरो है, तो जो पॉइंट है हमारा थ्री डिजिट्स आगे आ जाएगा, यहाँ पे आ गया, तो वैल्यू क्या होगी ten point four four nine. अब नाइन को राउंड ऑफ करेंगे, फोर फोर्टी नाइन है ना, ठीक है, forty nine near about five के हो गया हमारा, तो फोर फाइव हो जाएगा ten point four five litre. I hope ये चीज़ आपको अच्छे से क्लियर हो गई होगी। अब बात करते हैं बेटा Cost of one litre milk कितनी है, cost of one litre milk जो है वो कितनी रुपीज है बेटा, ट्वेंटी रुपीज। और हमें किसकी निकालनी है, cost of ten point four five litre की, वो कितनी हो जाएगी, twenty multiply ten point four five. अब इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं, सिंप्लीफाई करेंगे तो वैल्यू क्या आ जाएगी, टू जीरो नाइन रुपीज। मतलब दो सौ नौ रुपये जो है, टू हंड्रेड नाइन रुपीज का मिल्क क्या कर सकता है, हमारे फ्रस्टम को कम्प्लीटली फिल कर सकता है। I hope यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। अब बेटा हमें क्या निकालनी है, सबसे पहले हमें area of metal sheet required निकालना है कि कितना एरिया हमें चाहिएगा मेटल का उस फ्रस्टम को बनाने के लिए। उसके बाद उसकी कॉस्ट फाइंड आउट कर लेंगे। अब देखना है हमें area of metal sheet used, metal sheet used वो कैसे निकलेगा, ध्यान से देखेंगे बेटा। सबसे पहले क्या करेंगे, हम कर्व्ड सरफेस एरिया लिखेंगे, curved surface area of frustum plus, अब बेटा कंटेनर है ऊपर से तो खुला हुआ है हमारा, ओपन है, जो फिल होगा हमारा बंद होगा कंटेनर वो नीचे से होगा, तो इस एरिया को भी क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे पाई are to का स्क्वायर, क्योंकि नीचे सर्कुलर शेप है तो इसको क्या कर देंगे, एरिया ऑफ सर्कल क्या होता है पाई आर स्क्वायर, नीचे रेडियस क्या are to, तो पाई are to का स्क्वायर इसमें क्या कर देंगे हम, ऐड कर देंगे। Curved surface area of frustum का फॉर्मूला क्या होता है बेटा, pi into R one plus R two into L plus pi R two का स्क्वायर। वैल्यू पुट करते हैं यहाँ पे, पाई हम एज it is रख लेते हैं, into R one plus R two है, आर वन कितना था हमारा अपर जो रेडियस था ट्वेंटी, प्लस लोअर रेडियस जो था एट, इंटू में सलांट हाइट कितनी निकाली थी हमने ट्वेंटी, ठीक है, प्लस में pi as it is, R two कितना है हमारा, are to है एट, एट का स्क्वायर। इसको सिंप्लीफाई करते हैं, pi as it is twenty और एट ट्वेंटी एट, ट्वेंटी eight की और ट्वेंटी की अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं क्या आ जाएगी फाइव सिक्सटी, प्लस एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर, तो यहाँ पे वैल्यू आ गई सिक्सटी फोर पाई। तो टोटल एरिया जो आ गया हमें जो रिक्वायर्ड है वो कितना आ गया बेटा, फाइव सिक्सटी और सिक्सटी फोर को ऐड करते हैं तो हमें क्या आ जाएगा सिक्स ट्वेंटी फोर पाई, इतना सेंटीमीटर स्क्वायर एरिया हमें चाहिएगा इस फ्रस्टम को बनाने के लिए। अब बात करते हैं अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन की। क्वेश्चन के अंदर क्या गिवन है बेटा, जो कॉस्ट ऑफ सीट है वो क्या है, eight rupees per hundred centimetre square, मतलब हंड्रेड सेंटीमीटर स्क्वायर की कॉस्ट है आठ रुपये, तो सिक्स ट्वेंटी फोर पाई की कॉस्ट कितनी होगी वो देखते हैं। ध्यान से देखेंगे, cost of hundred centimetre square metal sheet Hundred centimetre square metal sheet की कॉस्ट जो है वो कितने रुपीज है बेटा, आठ रुपये। Cost of one centimetre square metal sheet कितनी होगी, एट बाय हंड्रेड। इसी तरीके से करते हैं। जैसे मान लिया मैं कह दूं कि एक पाँच रुपये की ट्वेंटी फाइव टॉफीज आती हैं, तो एक रुपये की कितनी आएंगी, ट्वेंटी फाइव बाय फाइव, ऐसे ही तो करते हैं, ठीक है। तो हमने क्या किया, हंड्रेड सेंटीमीटर स्क्वायर की कॉस्ट है आठ रुपये, तो एक सेंटीमीटर स्क्वायर की क्या हो जाएगी, एट बाय हंड्रेड। और हमें निकालनी कितने की है, cost of six twenty four pi centimetre square metal sheet, तो क्या हो जाएगा, eight by hundred multiply six twenty four pi. इसको क्या कर लेंगे, सिंप्लीफाई कर लेंगे। सिंप्लीफाई करते हैं इसको, eight by hundred multiply six twenty four multiply pi की वैल्यू रख लेते हैं three point one four. Point हटाया तो अपॉन में क्या आ जाएगा बेटा, हंड्रेड, क्योंकि पॉइंट के बाद टू डिजिट्स हैं। इसको सिंप्लीफाई करते हैं। सिंप्लीफाई करके हमारे पास जो वैल्यू आ जाएगी वो क्या आ जाएगी बेटा, one fifty six point seven five rupees. इसको सोल्व कर लेंगे, सिक्स ट्वेंटी फोर की एट की और थ्री वन फोर की मल्टीप्लाई करके उसको क्या करेंगे हम टेन थाउजेंड से डिवाइड, तो हमारे पास वैल्यू आ जाएगी one fifty six point seven five rupees. Total sheet जो चाहिएगी हमें उसकी जो कॉस्ट पड़ेगी वो क्या आ जाएगी, one fifty six point seven five rupees. I hope ये चीज़ क्लियर है। ये किस तरीके से किया है एक बार थोड़ा सा मैं दोबारा बता देता हूँ, ध्यान से सुनो। अगर मान लिया हम बात करते हैं टॉफ़ीज़ की, टॉफ़ीज़ होगी या कोई और प्रोडक्ट होगी, जैसे मैं कह दूँ कि पाँच टॉफ़ीज़ की कॉस्ट या फिर पाँच रुपये की हम हमारी जो है ट्वेंटी फाइव टॉफ़ीज़ आती हैं, पाँच रुपये में पच्चीस टॉफ़ी आती हैं, तो एक रुपये में कितनी आएंगी, ट्वेंटी फाइव बाई फाइव। इसी तरीके से करेंगे। अगर हमें थ्री रुपीज़ की निकालनी हो तो थ्री रुपीज़ की क्या करेंगे, मल्टीप्लाई थ्री, तो कितनी आ जाएगी, फाइव वन जा फाइव, फाइव फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फिफ्टीन रुपीज़ की आ जाएंगी हमारी कितनी, थ्री टॉफ़ीज़। ठीक है, मतलब थ्री रुपीज़ में फिफ्टीन टॉफ़ीज़ आ जाएंगी। उल्टा कर गया मैं यहाँ पे, तो आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा कि किस तरीके से मैंने इसको सिंप्लीफाई किया है। I hope ये क्वेश्चन आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। कहीं पे कोई डाउट आता है तो मुझे कमेंट करें, अदरवाइज इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you students for watching this video. Thanks.